आप सभी को नमस्कार। आज हम सतत एवं व्यापक मूल्यांकन CCE continuous and comprehensive evaluation की चर्चा करेंगे। यह टॉपिक विशेषतः राजस्थान में रीट और मध्य प्रदेश में MPTET एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से अच्छे प्रश्न आते हैं। एक इस कॉन्सेप्ट को मैं आज इस वीडियो में आपको समझाने का प्रयास करूँगा। सीसी क्या होता है? सबसे पहले देखिए, इसका नाम है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। इसे सतत एवं समग्र मूल्यांकन भी कहा जाता है। सतत एवं समग्र मूल्यांकन को हम इंग्लिश में बोलते हैं कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन, और अगर इसको मैं शॉर्ट में बोलूँ तो इसे कहा जाएगा CCE। तो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन या CCE, इस तरह इस, इसका परिचय दिया जाता है, इसका नाम लिया जाता है इस टॉपिक का। अब मैं आगे इसे सीसी के द्वारा प्रदर्शित करूंगा। जहाँ भी इस टॉपिक में सीसी मैं बोलूँगा उसका मतलब है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। देखिए, आरटी 2009 और एनसीएफ 2005, इन दो दस्तावेजों से पहले, इन दो आरटी 2009 के कानून से पहले जो मूल्यांकन की जो प्रविधि थी उसके अंदर जैसा कि हमने देखा है कि पहला test, second test, half yearly, then third test, फिर एनुअल एग्जाम, कुछ ऐसा पैटर्न हमने एग्जामों का देखा था। लेकिन आरटी दो हज़ार नौ, आरटी दो हज़ार नौ के द्वारा मूल्यांकन की एक नई विद्यालय आधारित मूल्यांकन प्रणाली सामने आती है। देखिए, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में मूल्यांकन एक बहुत महत्वपूर्ण भाग है और विद्वानों का कहना है कि जितना शिक्षण और अधिगम पर बल दिया जाता है उतना ही मूल्यांकन पर भी बल दिया जाना चाहिए। इसलिए मूल्यांकन पर बल दिया जाए, इसलिए एक नया पैटर्न सामने आता है और जिसे हम कहते हैं सीसी। मैं दोबारा रिपीट करूंगा, ये विद्यालय आधारित मूल्यांकन प्रणाली है और इसके अंदर मूल्यांकन को दो शब्दों द्वारा, सतत एवं समग्र, इन दो शब्दों द्वारा परिभाषित किया जाता है। तो क्या इसकी विशेषताएं हैं, कैसे किया जाता है, इसका मैं आपको परिचय बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप लोग ध्यान रखेंगे कि सीसी का सूत्र होता है कि प्रत्येक बालक सीख सकता है तथा प्रत्येक शिक्षक सिखा सकता है। यानी कि यहाँ पर सीसी का जो मूल मंत्र है, जो सूत्र, उसमें हल्की सी सकारात्मकता है, पॉजिटिविटी है। इस आधार से इसका सूत्र बताया जाता है। सीसीई का वर्णन आरटीई की धारा उनतीस में है तथा इसे इसी का परिणाम माना जा सकता है। आपसे पूछे सीसी किसका परिणाम, तो आप बताएंगे आरटीई 2009 का परिणाम है। और अगर आपसे विशेषतः पूछ लिया जाए कि आरटीई की किस धारा में इसका वर्णन है, तो धारा उनतीस के अंदर इसका वर्णन है कि मूल्यांकन सतत एवं व्यापक तरीके से किया जाना चाहिए। देखिए, यहाँ दो शब्द उनकी चर्चा करते हैं। यहाँ सतत से तात्पर्य का मूल्यांकन किया जाएगा निरंतर, और यह रचनात्मक मूल्यांकन का प्रतिनिधित्व करता है। फॉर्मेटिव असेसमेंट, इसे एफएस कहते हैं। ये क्या होता है मैं आगे समझाने वाला हूँ आपको। अभी आपको कल ये ध्यान रखना है कि रचनात्मक मूल्यांकन सतत का प्रतिनिधित्व करता है और सतत का मतलब होता है मूल्यांकन निरंतर किया जाए। देखिए, पहले मूल्यांकन होता था अवधियों के बाद, जैसे पहला टेस्ट हुआ, देन सेकंड टेस्ट हुआ, फिर हाफ ईयरली हुआ, तो टाइम होता था बीच में। लेकिन इस प्रणाली में मूल्यांकन होगा निरंतर, यानी कि पहले दिन से, जिस दिन बालक ने प्रवेश लिया उस प्रथम दिन से अंतिम दिन तक बालक का निरंतर मूल्यांकन किया जाएगा, प्रतिदिन मूल्यांकन किया जाएगा और ये शिक्षण के दौरान किया जाएगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बात आपको ध्यान रखनी है। तो प्रथम से अंतिम दिन तक मूल्यांकन होता है, इसे कहा जाता है निरंतर मूल्यांकन। आगे देखिए, समग्र से तात्पर्य मूल्यांकन न केवल शैक्षणिक गतिविधियों का बल्कि सह शैक्षणिक गतिविधियों, जिसमें सामाजिक कौशल, जीवन कौशल, संवेगात्मक कौशल, तर्क, चिंतन को शामिल किया जाता है, इनका भी मूल्यांकन किया जाएगा। पहले मूल्यांकन केवल शैक्षणिक गतिविधियों का होता था, पढ़ने लिखने का होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब मूल्यांकन संगीत, खेलकूद, चित्रकला, शरीर और पाठ्यक्रम जो ज्ञानात्मक भाग है उसका तो होना ही होना है, यानी कि शरीर, खेलकूद, संगीत, चित्रकला, इनका मूल्यांकन भी किया जाएगा। तो बालक का न केवल शैक्षणिक गतिविधियों का बल्कि सह शैक्षणिक, अच्छा गैर शैक्षणिक नहीं कह सकते, गैर शैक्षणिक कहेंगे तो मतलब अलग हो जाएगा, शब्द आएगा सह शैक्षणिक, ठीक है। तो शैक्षणिक के साथ सह शैक्षणिक गतिविधियों का मूल्यांकन किया जाता है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं मूल्यांकन न केवल ज्ञानात्मक पक्ष का बल्कि भावात्मक तथा क्रियात्मक शिक्षण उद्देश्यों का भी किया जाए और ये योगात्मक मूल्यांकन का प्रतिनिधित्व करता है, समेटिव असेसमेंट। ये योगात्मक रचनात्मक क्या मूल्यांकन मैं आगे समझाने वाला हूँ, यहाँ केवल आप ध्यान रखेंगे रचनात्मक मूल्यांकन का प्रतिनिधित्व सतत करता है और समग्र जो मूल्यांकन वो योगात्मक मूल्यांकन का प्रतिनिधित्व करता है। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि CCE में व्यापक से तात्पर्य है, तो व्यापक या समग्र से तात्पर्य मूल्यांकन न केवल शैक्षणिक बल्कि सह शैक्षणिक गतिविधियों का भी किया जाएगा, जिसमें संवेगात्मक कौशल, तर्क, चिंतन, सामाजिक कौशल, जीवन कौशल शामिल होते हैं, या कह सकते हैं संगीत, खेलकूद, चित्रकला, शरीर भी शामिल, इनके ज्ञान भी शामिल होते हैं। तो सतत एवं समग्र, ये दो शब्द आपको समझ में आ गए होंगे। राजस्थान में सीसी पायलट प्रोजेक्ट के रूप में 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया था जयपुर व अलवर के 60 प्राथमिक विद्यालयों में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजस्थान में सीसी कब लागू हुआ, तो 2010 से हुआ। एग्जैक्ट डेट पूछे तो 1 अप्रैल 2010 से लागू होता है। और पायलट प्रोजेक्ट जो चलाया गया था वो जयपुर व अलवर दो जिलों के 60 प्रारंभिक विद्यालयों में चलाया गया था, प्राथमिक जो कक्षा 1 से 5 तक के थे।
लेकिन ध्यान रहे, संपूर्ण राजस्थान में कक्षा एक से पाँच तक के राजकीय विद्यालयों में पूरे राजस्थान में, क्योंकि ये तो पायलट प्रोजेक्ट था साठ विद्यालयों में, पूरे राजस्थान में लागू हुआ 2013 से। तो दो अलग अलग प्रश्न हैं। संपूर्ण राजस्थान में लागू हुआ 2013, पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लागू हुआ एक अप्रैल 2010। दो अलग अलग क्वेश्चन है। यहाँ पायलट प्रोजेक्ट साठ विद्यालयों में चलाया गया और पूरे राजस्थान में लागू हुआ 2013 से। आपसे पूछा जाए राजस्थान में वर्तमान में सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किन कक्षाओं पर लागू है, तो कक्षा एक से पाँच तक के लिए लागू है। कक्षा छः से आठ तक की अभी योजना बन रही है, लागू नहीं हुआ है, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। लेकिन अगर सीबीएसई के लिए पूछा जाए, central board of secondary education, तो वहाँ कक्षा एक से दस तक सीसीई लागू है। राजस्थान में कक्षा एक से पाँच तक सीसीई लागू है। आगे देखिए, सीबीएसई, ये क्वेश्चन पूछा गया था एक बार। सीबीएसई ने कक्षा नौ के लिए, आपको पता है सीबीएसई ने कक्षा एक से दस तक के लिए सीसी लागू किया गया है। तो कक्षा नौ के लिए सीसी लागू किया था 2009-10 में, इस सेशन में, यानी 2009 से, और कक्षा दस के लिए सीसी ने, सीबीएसई ने सीसी लागू किया था 2010-11 के सेशन से। तो सीसी कक्षा नौ के लिए 2009 से चालू हुआ है और कक्षा दस के लिए 2010 से चालू हुआ है, और कक्षा एक से दस तक के लिए वहाँ सीसी प्रयोग में लिया जाता है। राजस्थान में कक्षा एक से पाँच तक के लिए लागू किया गया है। पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया था एक अप्रैल 2010 से जयपुर व अलवर के साठ विद्यालयों में, जबकि पूरे राजस्थान में सीसी लागू किया गया है एक से पाँच तक में सरकारी विद्यालयों में कक्षा एक से पाँच के लिए 2013 से। अगर यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई है तो दिन हम आगे चलते हैं। एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सीसी का राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र पंचकुला गुजरात में है। सीधा सा क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो राज्य पूछे तो गुजरात, और वहाँ भी प्रॉपर जगह पूछा है तो पंचकुला कहा जाएगा। अब देखिए आगे, सीबीएसई ने एक शिक्षण सत्र को दो अवधियों, प्रथम तथा द्वितीय अवधि में बांटा है। प्रथम अवधि मार्च से अक्टूबर और द्वितीय अवधि अक्टूबर से मार्च तक चलती है। इसे निम्न प्रकार समझ सकते हैं। अब जो मैं आपको समझा रहा हूँ यह सीसीई का सार है और इसे आपको बहुत अच्छे से समझना है, क्योंकि यहाँ पर कुछ शब्द और कुछ तरीके आपके काम में आने वाले हैं। आप देखिए, मैंने एक, एक फाइल अपलोड किया है, इसके अंदर देखिए आप, सीबीएसई ने क्या किया है कि शिक्षण सत्र को देखिए मूल्यांकन करने के जो तरीके थे पुराने, जब मैंने आपको बताया था आरटीई 2009 और एनसीएफ 2005 से पहले थे, वहाँ होते थे पहला टेस्ट सेकंड टेस्ट मैं आपको बता रहा था। लेकिन अब जो एग्जाम होते हैं उनका पैटर्न बदल गया। तो वो कैसे होता है, यानी कि वो क्या करते हैं, एक सेशन को दो अवधि में बांट लिया जाता है सीबीएसई में। Central board of secondary education को फॉलो कर रहा हूँ मैं, वहाँ दो अवधि में बांट लिया जाएगा, मार्च से अक्टूबर और अक्टूबर से मार्च। सेशन मार्च से अक्टूबर तक चलता है, आधा सेशन प्रथम अवधि का, और द्वितीय चलता है अक्टूबर से मार्च तक। इस तरह एक सत्र खत्म होता है। अब देखिए, एक सत्र में जो प्रथम अवधि है उसके अंदर पहली अवधि में 50% पाठ्यक्रम पूरा कराया जाएगा और शेष अवधि में बचा हुआ 50 प्रतिशत पाठ्यक्रम पूरा कराया जाता है। पहले कराया हुआ पाठ्यक्रम आगे नहीं रिपीट किया जाता, ये आपको ध्यान रखना है। तो 50 प्रतिशत पाठ्यक्रम प्रथम अवधि में होगा और शेष बचा हुआ पाठ्यक्रम द्वितीय अवधि में होगा। अब मूल्यांकन कैसे होता है तो उन परीक्षाओं की आपको नेचर को समझा रहा हूँ। किसी भी सेशन का प्रथम अवधि में सबसे पहला मूल्यांकन होता है रचनात्मक मूल्यांकन, और इसे मैंने कहा था फॉर्मेटिव असेसमेंट यानी एफ ए, इसे एफ ए फर्स्ट कहा जाता है। दूसरा मूल्यांकन होता है एफ ए टू यानी रचनात्मक मूल्यांकन सेकंड, और तीसरा मूल्यांकन होता है योगात्मक मूल्यांकन यानी समेटिव असेसमेंट पहला फर्स्ट। आप दोबारा सुन लीजिए, प्रथम अवधि में जो मूल्यांकन होगा उसका पहला जो होगा मूल्यांकन वो रचनात्मक मूल्यांकन है, दूसरा भी रचनात्मक और तीसरा योगात्मक है। वैसे ही द्वितीय अवधि में अक्टूबर से मार्च तक शेष 50 प्रतिशत पाठ्यक्रम के लिए तीन परीक्षाएं वैसे ही होंगी, F A three, F A four और एस ए टू। यानी कि यहाँ जो बात ध्यान रखने वाली है, आपको देखना है कि चार एफ ए होते हैं और दो एस ए होते हैं पूरे शिक्षण सत्र में, चार एफ ए दो से, और मैं करूँ प्रथम अवधि की बात तो दो एफ ए एक एस ए, द्वितीय अवधि की बात तो भी दो एफ ए एक एस ए होता है, लेकिन पहला जो टेस्ट होता है वो रचनात्मक होता है, अंतिम जो होता है वो योगात्मक होता है। किसी भी अवधि का प्रथम मूल्यांकन रचनात्मक है यानी फॉर्मेटिव असेसमेंट है, और अंतिम मूल्यांकन योगात्मक है। ये प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। आगे सुनिए, रचनात्मक मूल्यांकन जो होता है, अब देखिए यह पचास प्रतिशत पाठ्यक्रम कराना होता है मार्च से अक्टूबर तक। पचास परसेंट प्रोग्राम जो आपका सिलेबस है वो एफ ए फर्स्ट के दौरान जांचा जाएगा और शेष पांच पाठों को रचनात्मक मूल्यांकन द्वितीय के दौरान जांचा जाएगा, और इन दोनों का मिलाकर के एक टेस्ट होगा जो योगात्मक मूल्यांकन कहलाएगा। इसको योगात्मक इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके अंदर एफ ए फर्स्ट और एफ ए सेकंड इन दोनों का सिलेबस जांचा जाता है और इसे एस ए फर्स्ट कहा जाता है। इस तरह मान के चले दस पाठों का मूल्यांकन आपने किया है तो फिर शेष दस उनका भी इसी तरह होगा, पहले पांच एफ ए थर्ड, दूसरे पांच एफ ए फोर, और दोनों को जोड़ करके एस ए सेकंड योगात्मक मूल्यांकन जांचा जाएगा। आप एक हल्की सी बात ये ध्यान रख सकते हैं, योगात्मक मूल्यांकन के जो पेपर हैं वो पेपर किसी बोर्ड से, सी बी एस ई से बनाए जाते हैं। वहाँ एक बोर्ड का पेपर आता है, मानक पेपर आता है, और रचनात्मक मूल्यांकन जो होते हैं वो अधिकतर विद्यालय आधारित, शिक्षक आधारित बना लिए जाते हैं। ऐसा अमूमन सी बी एस ई में किया जाता है कि रचनात्मक मूल्यांकन वहीं के शिक्षक निर्मित होता है, लेकिन योगात्मक मूल्यांकन बाहर से आता है, बोर्ड के द्वारा बना हुआ आता है, हालांकि उसकी जांच विद्यालय स्तर पर ही कर ली जाती है। तो देख लीजिए, किसी भी शिक्षण सत्र का पहला मूल्यांकन रचनात्मक है, अंतिम मूल्यांकन योगात्मक है। अवधियां दो हैं, प्रथम अवधि मार्च से अक्टूबर, द्वितीय अवधि अक्टूबर से मार्च। इसे योगात्मक क्यों कहा? क्योंकि इसमें एफ ए टू, एफ और एफ ए वन दोनों का सिलेबस शामिल है। इसे भी मूल्यांकन योगात्मक इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें एफ ए थ्री और एफ ए फोर का सिलेबस शामिल है। और फिर इस तरह के प्रश्न पूछे जा, जा सकते हैं। पहला मूल्यांकन रचनात्मक, अंतिम मूल्यांकन योगात्मक। कुल कितने मूल्यांकन? तो छः बताएंगे।
पहली अवधि में कुल कितने मूल्यांकन तो तीन बताएँगे। पहली अवधि में, प्रथम अवधि में कुल कितने रचनात्मक तो दो बताएँगे। कुल कितने योगात्मक तो एक बताएँगे। द्वितीय अवधि में कुल कितने रचनात्मक तो दो बताएँगे। कुल कितने योगात्मक तो एक बताएँगे। एक शिक्षण सत्र में कुल कितने मूल्यांकन तो छह बताएँगे। कुल कितने रचनात्मक तो चार बताएँगे और कुल कितने योगात्मक तो दो बताएँगे। क्या सिलेबस रिपीट किया जाता है, नहीं किया जाता है, ये ध्यान रखेंगे। जो प्रथम अवधि का सिलेबस है वो द्वितीय अवधि में पढ़ाया नहीं जाएगा। अब बात करते हैं प्राप्तांकों की, भारांकों की, वेटेज कितना होता है। तो एफ ए फर्स्ट का जो वेटेज होता है ओनली दस परसेंट होता है। रचनात्मक मूल्यांकन दो का भी जो वेटेज होता है वो दस परसेंट होता है और इन दोनों को जोड़ करके जो योगात्मक मूल्यांकन होता है उसका वेटेज होता है तीस परसेंट। वैसा यहाँ पे होता है दस दस तीस, टोटल पचास पचास सौ प्रतिशत प्राप्तांक हो जाते हैं। तो प्राप्तांकों पे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कुछ प्रश्न मैं बोल रहा हूँ, आपको ध्यान रखना है और यही आपको दिमाग में फ्रेम करने को यहीं से प्रश्न बनते हैं। एक एफ ए का अंक भार कितना परसेंट होता है तो दस परसेंट होता है। कुल एफ ए पूरे शिक्षण सत्र में कुल एफ ए का अंक भार कितना परसेंट होता है तो चालीस परसेंट होता है। प्रथम अवधि में एक योगात्मक ऐसे का अंक भार कितना परसेंट होता है तो तीस परसेंट होता है। लेकिन कुल ऐसे का अंक भार कितना परसेंट होता है तो साठ परसेंट होता है। इस तरह अलग-अलग तरीके के प्रश्न यहाँ से सैकड़ों बन जाते हैं। आपको उनके प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में प्रैक्टिस करते हुए बना लेने चाहिए, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों को बार-बार पूछा जाता है। तो देखिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एक अवधि, एक शिक्षण सत्र को दो अवधि में बांटा गया, प्रथम और द्वितीय। ये मार्च से अक्टूबर चलेगी, अक्टूबर से मार्च, या पचास प्रतिशत पाठ्यक्रम कराया जाएगा या शेष पचास प्रतिशत। पहला जो परीक्षण होगा वो एफ ए फर्स्ट कहलाएगा, दूसरा एफ ए टू, इन दोनों को जोड़ के योगात्मक यानी एस ए फर्स्ट होगा। फिर शेष जो पाठ्यक्रम उसके लिए एफ ए थर्ड होगा, फिर एफ ए फोर होगा, दोनों को जोड़ के एस ए टू होगा। टोटल एफ ए की संख्या चार है, टोटल एस ए की संख्या दो है। एक एफ ए का अंक भार दस परसेंट है, एक एस ए का अंक भार तीस प्रतिशत है, टोटल एफ ए का अंक भार चालीस प्रतिशत है, टोटल एस ए का अंक भार साठ प्रतिशत है। इस तरह के प्रश्न वहाँ बना दिए जाते हैं। आगे बात करते हैं। अब ये जो प्राप्तांक है, ध्यान रखना सीसीई के अंदर कभी भी अंक प्रदान नहीं किया जाता, यह अंकों को बदला जाता है ग्रेड्स में। ये जो ग्रेड्स बदली जाती हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। आप ध्यान रखेंगे सीसीई में कुल ग्रेड्स की संख्या नौ है। अब देखिए आगे नौ कैसे डिसाइड करेंगे। मान के चलिए किसी के इक्यानवे से सौ परसेंट सौ नंबर आया है, सौ परसेंट नंबर आया तो उसे ए प्लस दिया जाएगा, इक्यासी से नब्बे ए दिया जाएगा, इकहत्तर अस्सी बी प्लस दिया जाएगा, इकसठ से सत्तर बी दिया जाएगा, इक्यावन से साठ सी प्लस दिया जाएगा, इकतालीस से पचास परसेंट अंक आने पर सी दिया जाएगा, तैंतीस से चालीस पर ध्यान रखना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो डी दिया जाएगा, और इक्कीस से बत्तीस ई प्लस दिया जाएगा और बीस से कम दिया जाएगा ई। इस तरह कुल नौ ग्रेडें दी जा सकती हैं। और यहाँ हमने ग्रेड प्रदान करके अंक ना दे करके हमने मापन ना करके मूल्यांकन किया है, हमने गुणवत्ता प्रदान की है और इससे बालकों में मानसिक तनाव भी कम होता है। तो सतत एवं समग्र मूल्यांकन का एक महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि यहाँ ग्रेडिंग दी जाती है, इससे बालकों में मानसिक तनाव द्वंद्व कम रहता है। आगे देखिए, अब बात करेंगे सीसी के उपकरणों की। <clears throat> सीसी में कौन कौन से उपकरण काम में लिए जाते हैं। <clears throat> देखिए आप, पहला शिक्षण बुक, ये टीचर के द्वारा तैयार की जाने वाली डायरी है। बालक डायरी, ये बालक के लिए तैयार की जाने वाली डायरी है। वर्कशीट, वर्कशीट में बच्चे से काम कराया जाएगा। चेक शीट, इसमें बच्चे के नंबरों का ब्यौरा रखा जाएगा। शिक्षण के दौरान मूल्यांकन, जो मैं आपको बता रहा सतत मूल्यांकन का एक पार्ट होता है। पीयर मूल्यांकन, यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है। पीयर मूल्यांकन का मतलब पूछा जाता है। पीयर मूल्यांकन का मतलब होता है जब एक बच्चा अपने ही साथी का जब मूल्यांकन करता है तो उसे पीयर या सहपाठी मूल्यांकन कहा जाता है और इसका भी रिकॉर्ड रखा जाता है। ये उपकरण है जो सीसी में काम आते हैं। नंबर का ब्यौरा चेक शीट, कार्य का ब्यौरा वर्कशीट, शिक्षण के दौरान मूल्यांकन, साथियों के द्वारा मूल्यांकन, पीयर मूल्यांकन, बालक के लिए डायरी बनती है बालक डायरी, और क्या पढ़ाना है ये शिक्षण बुक कहलाई जाती है। ये उसके कुछ उपकरण हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है उसके अंदर आधार रेखा, बेस लाइन, ये क्या होता है इसको भी समझेंगे। किसी भी शिक्षण सत्र के आरंभ में आधार रेखा का निर्धारण एक शिक्षक करेगा, यानी बच्चा किस स्तर का है ताकि हम उसके स्तर को बढ़ा सकें। तो पता होना चाहिए हमें, या तो आधार रेखा में हम ये निश्चित कर लेते हैं कि पुरानी कक्षा जो वो पास करके आया उसको आधार रेखा बना सकते हैं, या फिर हम अपना एक पर्सनल टेस्ट रखें जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं रखा जाता और हम उसके आधार रेखा का निर्धारण कर लेते हैं कि बच्चा किस ग्रेडिंग लेवल का है, किस ग्रेड पर वह बिलोंग करता है, फिर हम उसका और अधिगम करना शुरू करते हैं। फिर क्वेश्चन आता है समूह शिक्षण। समूह शिक्षण से पूछा जाता है। समूह शिक्षण का मतलब है कक्षा के बालकों को उपलब्धि के आधार पर हम समूह बना देते हैं। जैसे हमने तीन समूह बना दिए, ए बी सी, इस तरह बना दिए जाते हैं। और ये तीन समूह में क्या होगा कि ये जो बच्चे हैं ये ग्रुप बना लेते हैं और इन ग्रुप को बना करके अब अलग-अलग तरीके से शिक्षक एक ही कक्षा में इन ग्रुप्स को और अधिगम कराता है, तो इसे कहा जाता है समूह शिक्षण। तो इस तरह और सीसी सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की के बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं। मेरा प्रयास है कि यहाँ पे मैंने बहुत कम समय में बहुत अच्छा मैटर आपको उपलब्ध अवेलेबल कराने की कोशिश की है और नो डाउट क्वेश्चन यहाँ से आने के पूरे पूरे चांसेज हैं। राजस्थान और मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, आप इसका बार बार प्रयास करें। और फिर अब इसके जो प्रश्नोत्तर हैं, मैं इसके लिए अगला जो वीडियो अपलोड करूँगा उसके अंदर मैं आपकी इसकी प्रैक्टिस कराने वाला हूँ। कुछ प्रश्नोत्तर की इसकी लगभग पचास प्रश्न और सीसी पे हम इस पर सॉल्व करने वाले हैं, उसका आप इंतज़ार करें। धन्यवाद।